Hello everyone, welcome to Ibrar classes. आज हम ATOM, molecule, elements, compound इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे एंड थोड़ा इजी वे में पढ़ेंगे। हम कभी भी जब CHEMISTRY को पढ़ते हैं तो इन सब टर्म्स में हमें कन्फ्यूज़न होने की वजह से हमें CHEMISTRY समझ में नहीं आती है। हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं इन सब टर्म्स में कि ATOM क्या है, molecule क्या है, molecule सबसे छोटा है या फिर ATOM छोटा है, compound किसे कहते हैं। तो हम आज ये सब डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये जो हमारा ATOM है ये सब्सटेंस का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है। सबसे छोटा यूनिट जो है सब्सटेंस का वो ATOM है। ATOM एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है इनडिविजिबल, जिसे आगे फर्दर डिवाइड ना किया जा सके। लेकिन ये अर्लियर थॉट था, अर्लियर साइंटिस्ट जो थे ये उनका कहना था कि ATOM सबसे छोटा है यूनिट सब्सटेंस का एंड हम इसको डिवाइड नहीं कर सकते हैं। लेकिन अब आपको तो पता है कि अब इस टाइम में साइंटिस्ट ने इस बात का पता लगा लिया है कि ATOM के अंदर भी तीन पार्टिकल होते हैं, वो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। मतलब जो हमारा ATOM है वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन से मिलके बना होता है। इसमें क्या होता है, ATOM का जो सेंटर होता है वो क्या होता है, न्यूक्लियस। इसमें न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन होते हैं। न्यूट्रॉन हमारा न्यूट्रल होता है एंड प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है एंड इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है, ये हमें पता है। ओके, तो चलिए हम इसको देख लेते हैं। ये आपका ATOM, ये जो सेंटर पार्ट है ये आपका न्यूक्लियस है, इसी में न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन है एंड न्यूक्लियस हमारा, न्यूक्लियस पे हमारा पॉजिटिव चार्ज होता है। और ये जो रिवॉल्विंग मोशन में ये हमारा इलेक्ट्रॉन है जो कि न्यूक्लियस के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। देखिए देखिए नेक्स्ट है हमारा molecule. आपने अगर फर्स्ट स्लाइड पे ध्यान दिया होगा तो ATOM को मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर से शो करा हुआ है, ठीक है। एंड यहाँ मैंने यही बताने की कोशिश करी है कि ये molecule भी ATOM से ही मिलके बना है। ओके, यहाँ मैंने कॉम्बिनेशन ऑफ ATOM दिखाया है। तो हमारा जो molecule है ये कॉम्बिनेशन ऑफ ATOM है, मतलब ये ATOM से ही मिलके बना होता है। ओके, अगर हम किस कोई भी सब्सटेंस है, मान लीजिए मान लीजिए आपका एच टू ओ है, मान लीजिए आपका एच टू ओ है, ठीक है। अगर हम ये वाटर है, अगर हम वाटर molecule की बात करें, मान लीजिए ये आपका वाटर का molecule है, ठीक है। तो इसका ये मतलब हुआ कि इस molecule में वाटर की जितनी भी खासियत होती है सब मौजूद है, ठीक है। इस molecule में वाटर की जितनी प्रॉपर्टी है वो सब कुछ इसके अंदर है। ओके, molecule होने का मतलब ये होता है, ठीक है। एंड molecule क्या है, ATOM का कॉम्बिनेशन है। ओके, अब कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। देखिए, यहाँ पे मैंने यही लिखा है कि smallest particle of substance which has all the property of that substance, मतलब जो molecule है वो सब्सटेंस का सबसे छोटा पार्टिकल होता है और इसके अंदर उस सब्सटेंस की सारी प्रॉपर्टी मौजूद होती है। ओके, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम क्या लेंगे, water molecule and salt molecule. Okay, देखिए ये मैंने यहाँ पे आपको वाटर molecule शो करे हैं। ओके, देखिए नेक्स्ट है हमारा element. पहले यहाँ देखिए मैंने इस कलर से यहाँ हाइड्रोजन ATOM दिखा रखा है, फिर ये कलर आपका कैल्शियम ATOM के लिए, ये कार्बन ATOM के लिए। तो यहाँ पे मैंने दो सिमिलर कलर दिखा रखे हैं, मतलब ये हाइड्रोजन ATOM को दिखा रहे हैं। ये दोनों आपके जो सर्कल हैं ये आपको हाइड्रोजन ATOM दिखा रहे हैं। ओके, अब हम देखते हैं ELEMENT किसे कहते हैं। देखिए ऐसे सब्सटेंस जिनके मॉलिक्यूल्स एक तरह के ATOM से मिलके बने होते हैं उन्हें कहते हैं ELEMENT. अब देखिए यहाँ पे टर्म आया है molecule. अब molecule के बारे में तो हमें पता है, हमने पहले ही पढ़ रखा है कि ये कॉम्बिनेशन ऑफ ATOM होता है, ठीक है। अब ऐसे सब्सटेंस जिनके मॉलिक्यूल्स, मतलब मॉलिक्यूल्स मतलब क्या, ATOM, मॉलिक्यूल्स क्या है, कॉम्बिनेशन ऑफ ATOM. तो ऐसे सब्सटेंस जिनके मॉलिक्यूल्स सिर्फ एक तरह के ATOM से मिलके बने होते हैं उन्हें कहते हैं ELEMENT. जैसे इस ELEMENT के एग्जाम्पल में मैंने यहाँ पे दो सिमिलर सर्कल लिए हैं, मतलब ये क्या हाइड्रोजन ELEMENT को दिखा रहा है, ये ऑक्सीजन ELEMENT को दिखा रहा है। ओके, O2, ये देखिए यहाँ पे मैंने O2 को दिखाया है, ठीक है। ये सिमिलर ATOM से मिलके बना है, मतलब ये एक ELEMENT है। ओके, नेक्स्ट है हमारा compound. देखिए compound ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनके मॉलिक्यूल्स में जो ATOM होते हैं वो एक टाइप के नहीं होते हैं, वो डिफरेंट होते हैं, ठीक है। जैसे NaCl, sodium chloride. Okay, ये क्या है, ये compound है, ठीक है, लेकिन इनके जो मॉलिक्यूल्स के ATOM हैं वो एक जैसे नहीं हैं। यहाँ पे सोडियम के ATOM है एंड यहाँ पे क्लोरीन के ATOM है, ठीक है। यहाँ पे मैंने ये शो करने की कोशिश करी है, सोडियम को हमने येलो कलर लिया है तो यहाँ पे येलो कलर से है एंड क्लोरीन का पिंक है तो यहाँ पे मैंने पिंक से दिखाया है, ठीक है। ओके, ये NaCl का मॉडल है एंड इसमें हमने दिखाया है कि ये डिफरेंट टाइप के ATOM से मिलके बना है। जो आपका ग्रीन है वो आपका सोडियम है एंड जो आपका ब्लू कलर के बॉल है वो आपके क्लोरीन है। ओके, ये सोडियम क्लोराइड है।
तो इस lecture को अगर मैं सम अप करना चाहूँ तो हमने अभी तक ये पढ़ा है कि हमारा जो ATOM है वो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है किसी भी सब्सटेंस का। फिर उसके बाद हमने MOLECULE के बारे में पढ़ा है। MOLECULE जो है हमारा वो कॉम्बिनेशन ऑफ ATOM होता है। ओके, देन हमने पढ़ा है आपका ELEMENT. ELEMENT जो होते हैं, ELEMENT के अंदर जो MOLECULE होते हैं उनके जो एटम्स होते हैं वो सिमिलर टाइप के एटम्स होते हैं। ओके, देन हमने पढ़ा है लास्ट COMPOUND. COMPOUND ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनके मॉलिक्यूल्स, आपके जो मॉलिक्यूल्स हैं उसके अंदर, उसमें जो एटम्स हैं वो डिफरेंट टाइप के हैं, वो सेम नहीं है, जबकि ELEMENT में वो सेम थे। ओके, होप ये lecture आपको समझ में आया होगा। वैसे मैंने ईजीएस्ट वे में इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। Okay, thank you for watching.